नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका pathfinder study point में। तो इस सेशन में हम लोग प्राचीन भारतीय इतिहास के जो है जो प्रश्न सॉल्व कर रहे थे उसमें ये सत्ताईसवां लेक्चर है और गुप्तोत्तर काल में हम आगे को कंटिन्यू करेंगे। गुप्तोत्तर काल के हम लोगों ने साठ क्वेश्चंस जो है लास्ट सीरीज तक सॉल्व कर लिए थे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हम। तो सेन वंश के किस शासक के दरबार में गीत गोविंद के रचयिता या लेखक जयदेव निवास करते थे? लक्ष्मण सेन के दरबार में थे। लक्ष्मण सेन की राज्यसभा में अनेक प्रतिष्ठित विद्वान व लेखक लेखक निवास करते थे। इसमें गीत गोविंद के लेखक जयदेव, पवन दूत के लेखक धोई, ब्राह्मण सर्वस्व के रचयिता हलायुध प्रमुख थे। हलायुध उसका प्रधान न्यायाधीश तथा मुख्यमंत्री भी था। निम्नलिखित में से किस कवि को उत्तरापथ स्वामी की उपाधि से संबोधित किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है। धर्मपाल को। ग्यारहवीं शताब्दी में गुजराती कवि सोडेल ने धर्मपाल की को उत्तरापथ स्वामी की उपाधि से संबोधित किया है। पाल वंश की स्थापना निम्नलिखित में से किसने की थी? पाल वंश की स्थापना गोपाल नामक शासक द्वारा की गई थी और ये बौद्ध के अनुयायी थे। 750 से 770 ईस्वी तक इन्होंने शासन किया था। किस वंश के शासकों ने परम सौगात की की उपाधि धारण की थी? पाल वंश के शासकों ने। धर्मपाल एक उत्साही बौद्ध था। उसके लेखों में परम, उसको लेखों में परम सौगात कहा गया है। उसने विक्रमशिला तथा सोमपुरी विहारों की स्थापना की है। तो विक्रमशिला की स्थापना किसने की है? धर्मपाल ने की है। ये भी क्वेश्चन जो है कई बार पूछा जा चुका है। पाल वंश का द्वितीय संस्थापक निम्नलिखित में से किसको माना जाता है? महिपाल को। महिपाल 988 से 1038 ने पाल वंश की शक्ति तथा प्रतिष्ठा को पुनर्जीवित करके अपनी योग्यता प्रमाणित की। महिपाल प्रथम को पाल वंश का द्वितीय संस्थापक माना जाता है। किस पाल शासक ने दाय भाग के जन्मदाता जीमूत वाहन को संरक्षण प्रदान किया था? महिपाल ने। पाल शासक महिपाल के शासनकाल में दाय भाग का जन्मदाता जीमूत वाहन को संरक्षण प्रदान किया गया था। भगवान शिव के सम्मान में किस शासक ने एक हजार मंदिर बनवाए थे? नारायण पाल ने। पाल शासक नारायण पाल की सैनिक जीवन की अपेक्षा साधु जीवन बिताने में अधिक रुचि थी। उसने शिव के सम्मान में एक हजार मंदिरों का निर्माण करवाया था। निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है हमको देखना है। तो धर्मपाल प्रतिहार शासक वत्सराज तथा राष्ट्रकूट शासक ध्रुव से पराजित हुआ था, ये बिल्कुल सही कथन है। महिपाल ने बौद्ध भिक्षु अतीस को श्रीलंका भेजा था, ये कथन गलत है। पाल शासक महिपाल ने बौद्ध भिक्षु अतीस के के नेतृत्व में तिब्बत में जो है एक धर्म प्रचारक मंडल भेजा था। तो यहाँ पर श्रीलंका की जगह क्या होना चाहिए था?
तिब्बत सही होना चाहिए था। फिर अगला सही कथन देखते हैं। पाल राज्य में सुलेमान नामक अरब यात्री आया था, बिल्कुल सही है। पाल कलाकारों को कांस की मूर्तियां भी बनवाने में महारत हासिल थी, ये भी सही कथन है। निम्नलिखित में से किस राजवंश के राजा का चयन मतदान द्वारा किया गया था? पाल वंश। शशांक की मृत्यु के बाद लगभग एक शताब्दी तक बंगाल में अराजकता और अव्यवस्था का वातावरण रहा। आठवीं शताब्दी के मध्य अशांति एवं अव्यवस्था से ऊबकर बंगाल के नागरिकों ने गोपाल नामक एक सुयोग्य सेना नायक को जनमत द्वारा चुना था। निम्नलिखित में किस शासक को देवी लक्ष्मी की बाह ग्रहण कराई गई? गोपाल को। आठवीं शताब्दी में बंगाल में जो अव्यवस्था फैली थी उसे मत्स्य न्याय कहा गया। इसमें कहा गया कि मत्स्य न्याय से छुटकारा पाने के लिए सामान्य जनता ने गोपाल को लक्ष्मी की बाह ग्रहण कराई थी। निम्नलिखित में से किसे गुर्जर प्रतिहार वंश का संस्थापक माना जाता है? कई बार पूछा जा चुका है, हरिचंद्र को। गुर्जर प्रतिहार वंश का संस्थापक हरिचंद्र था, किंतु इस वंश का अगर वास्तविक संस्थापक पूछा जाता है तो नागभट्ट प्रथम को माना जाता है। पुलकेशन द्वितीय के ऐहोल लेख में गुर्जर जाति का उल्लेख सर्वप्रथम किया गया है। प्रतिहार शासक ने भोज, प्रतिहार शासक भोज ने कौन सी उपाधि धारण की थी? तो आदि वराह और प्रभास, ये दो उपाधियां धारण की थी। परमार शासक भोज वैष्णव धर्म के अनुयायी थे। उन्होंने आदि वाराह तथा प्रभास जैसी उपाधियां धारण की थी, जो उनके द्वारा चलाए गए चांदी के द्रव्य सिक्कों पर अंकित की गई हैं। निम्नलिखित में से किस शासक के राज राज्यसभा में प्रसिद्ध विद्वान राजशेखर निवास करते थे? महेंद्र पाल प्रथम के। मिहिर भोज के पश्चात उसका पुत्र महेंद्र पाल प्रथम शासक बना। लेखों में उसे परम भट्टारक महाराजाधिराज परमेश्वर कहा गया है। उसकी राज्यसभा में प्रसिद्ध विद्वान राजशेखर निवास करते थे, जो उसके राजगुरु भी थे। राजशेखर से कपूर मंजरी, काव्य मीमांसा, विद्युसाल भंजिका, बाल भारत, बाल रामायण, भुवन क्वेश तथा हरिविलास जैसे ग्रंथों की जो है राजशेखर ने रचना की है। किस प्रतिहार शासक के समय में अल मसूदी गुजरात में आया था? महिपाल के शासन में। महिपाल का शासनकाल 912 से 943 ईस्वी था। यह एक कुशल एवं प्रतापी शासक था। इसके शासन में बगदाद निवासी अलमसूदी गुजरात आया था। कवि राजशेखर ने किस शासक को आर्यावर्त का महाधिराज कहा था? महिपाल ने। कवि राजशेखर को महेंद्रपाल प्रथम तथा मही, महीपाल दोनों का संरक्षण प्रदान किया था। महिपाल का शासनकाल शांति एवं समृद्धि का काल रहा है। राजशेखर उसे आर्यावर्त का महाराजाधिराज कहता है।
निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है, ये हमको देखना है। हेनस्वांग ने गुर्जर प्रतिहार को प्रतिहार राज्य को भारत का दूसरा सबसे बड़ा राज्य कहा है, बिल्कुल सही है। गुर्जर प्रतिहारों ने संकट के समय भारत के द्वारपाल की भूमिका निभाई है, ये भी कथन सही है। प्रतिहार शासकों के पास भारत में सर्वोच्च अश्वारोही सैनिक थे, ये भी कथन सही है। गुर्जर प्रतिहार वंश का अंतिम शासक विनायक पाल था, विनायक पाल द्वितीय था, जो कि गलत है, क्योंकि गुर्जर प्रतिहार वंश का अंतिम शासक कौन था? यशपाल था, दस हजार एक हजार छत्तीस ईस्वी में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने कन्नौज में गहड़वाल वंश की स्थापना की थी? चंद्रदेव ने। चंद्रदेव ने लगभग 1080 से लेकर एक हजार पच्चीस के पचासी के मध्य गहड़वाल राजवंश की नींव कन्नौज में डाली। दिल्ली के तोमर वंश ने भी उसकी अधीनता स्वीकार कर ली थी। किस शासक को विविध विद्या विचार वाचस्पति कहा गया है? गोविंद चंद को। गोविंद चंद बहुत बड़ा विद्वान था, उसके लेखों में विविध विद्या विचार वाचस्पति उसको कहा गया है। गहड़वाल वंश के किस शासक ने राजसूय यज्ञ संपन्न कराया था? जयचंद ने। जयचंद ने देवगिरी के यादवों, गुजरात के सोलंकियों तथा तुर्कों को कई बार युद्ध में हराया था। अपनी विजय के उपलक्ष्य में उसने राजसूय यज्ञ का संपन्न कराया था। निम्नलिखित में से नैसद चरित नामक रचना किसकी है? श्रीहर्ष की। जयचंद ने संस्कृत के प्रख्यात कवि श्रीहर्ष को संरक्षण प्रदान किया था। नैसद चरित एवं खंडन खाद्य नामक रचनाएं जो है श्रीहर्ष की हैं। निम्नलिखित में से किस शासक ने अजमेर नगर की स्थापना की थी? अजय राय ने। पृथ्वीराज प्रथम के बाद उसका पुत्र अजय राय बारहवीं शताब्दी में शासक बना। वह एक महान निर्माता था। उसने अजमेर नगर की स्थापना की तथा उसे राजधानी भी बनाया। निम्नलिखित में से किसने हरिकेल ग्रंथ की रचना की थी? विग्रहराज ने। विग्रहराज चतुर्थ अथवा वीसल देव विजेता होने के साथ साथ कवि और लेखक भी था। उसने हरिकेल नामक संस्कृत नाटक की रचना की थी। इस नाटक के कुछ अंश ऐबक द्वारा निर्मित अढ़ाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद की दीवारों पर उत्कीर्ण भी किए गए हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है, यह हमको देखना है। तो ललित विग्रह राज, सोमदेव और पृथ्वीराज विजय जयचंद। अब ये गलत है दूसरा वाला, अब इसको देखते हैं। जयानक ने पृथ्वीराज विजय नामक संस्कृत काव्य की रचना की थी तथा जयचंद ने हम्मीर महाकाव्य की रचना की थी, जो चौहान वंश के इतिहास की परंपराओं का विवरण देता है। तो अगर पृथ्वीराज विजय की हम बात करें तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसके रचनाकार कौन है? जयानक।
अगली रचना देखते हैं, नवसंहास कचितम, ये पद्मगुप्त द्वारा लिखा गया है और समरांगण सूत्राधार ये भोज द्वारा लिखित पुस्तक है। निम्नलिखित में से किस शासक को राय पिथौरा के नाम से जाना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पृथ्वीराज तृतीय को। ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी में सोमेश्वर का पुत्र इतिहास प्रसिद्ध पृथ्वीराज तृतीय शासक हुआ। कथाओं में इसे राय पिथौरा का नाम जो है दिया गया है। आल्हा उदल नामक सेनापति किस राज्य के शासनकाल में थे? पृथ्वीराज की तृतीय के थे। दिल्ली के चौहान शासक पृथ्वीराज तृतीय के शासनकाल में लोकप्रिय सेना नायकों आल्हा उदल भी थे। एक बार बुंदेलखंड के चंदेल शासक परमार देव ने ग्यारह सौ बयासी ईस्वी में एक अभियान में आल्हा उदल ने पराजित किया था। चंदेल वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? चंदेल वंश की स्थापना नन्नुक द्वारा की गई थी। उसके अलावा और कुछ भी राजवंश हैं जिनको देखते हैं। तो चंदेल वंश नन्नुक द्वारा स्थापित था। चौहान वंश की स्थापना वासुदेव ने की थी। गहड़वाल वंश की स्थापना चंद्रदेव ने की थी और गुजरात के चालुक्य वंश राजवंश की स्थापना मूलराज प्रथम ने की थी। खजुराहो के विष्णु मंदिर का निर्माण निम्नलिखित में से किसने कराया था? यशोवर्मन ने कराया था। यशोवर्मन ने खजुराहो के प्रसिद्ध विष्णु मंदिर, जिसको चतुर्भुज मंदिर भी कहा जाता है, का निर्माण कराया था। इसके अतिरिक्त एक विशाल जलाशय का भी निर्माण कराया था। यशोवर्मन एक साम्राज्यवादी शासक था। उसने मालवा, चेदी, मध्य कौशल पर आक्रमण करके अपना राज्य पर्याय विस्तार किया था। विद्याधर ने किस गुर्जर प्रतिहार शासक का वध कर दिया था? राजपाल का। चंदेल शासक विद्याधर ने उन एक हज़ार उन्नीस में गुर्जर प्रतिहार शासक राजपाल का वध कर दिया था, क्योंकि वह महमूद गजनवी से युद्ध करने के स्थान पर भाग खड़ा हुआ था। किस शासक की मृत्यु पर आद्य धा, धारा निराधारा निरालंबा सरस्वती नामक कहावत प्रचलित हुई? परमार भोज। परमार भोज ने अपने नाम पर भोजपुर नामक, भोजपुर जो आज का जो है वर्तमान भोपाल है, नमक नगर बसाया था और एक बहुत बड़े भोजसर नामक तालाब का निर्माण कराया था। परमार भोज की मृत्यु पर पंडितों को सबसे अधिक दुख हुआ था, क्योंकि उसकी मृत्यु पर यह कहावत प्रचलित हो गई थी कि अद्य धारा निराधारा निरालंबा सरस्वती, यानी विद्वा और विद्वान दोनों निराश्रित हो गए। निम्नलिखित में से किसने भोजशाला के रूप में प्रख्यात एक महाविद्यालय की स्थापना की? भोज ने। परमार शासक भोज ने प्राचीन राजधानी उज्जैन को छोड़कर धारा को अपनी राजधानी बनाया और भोज ने धारा नगरी का विस्तार किया और वहां भोजशाला के रूप में प्रख्यात एक महाविद्यालय की स्थापना भी की। इस भोजशाला की दीवारों पर आज भी संस्कृत में श्लोक अभिलिखित हैं। निम्नलिखित में से भोज ने कौन सी उपाधि धारण की थी? भोज ने कविराज की उपाधि धारण की थी। भोज परमार परमार वंश का लोक प्रसिद्ध शासक था। इसकी गणना भारत के महानतम शासकों में की जाती है। भोज अपनी विद्वता के कारण कविराज की उपाधि से प्रख्यात था। ऐसा माना जाता है कि उसने चिकित्सा शास्त्र, खगोल शास्त्र, व्याकरण, धर्म, स्थापत्य शास्त्र आदि पर कई ग्रंथ लिखे हैं। जब महमूद गजनवी ने सोमनाथ मंदिर को लूटा था, उस समय गुजरात का शासक कौन था? भीम प्रथम। भीम प्रथम गुजरात में चालुक्य वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था। इसके शासनकाल में 1025 ईस्वी में महमूद गजनवी ने गुजरात पर आक्रमण किया तथा सोमनाथ मंदिर को लूटा और नष्ट कर दिया। इस मंदिर का बाद में पुनर्निर्माण पुनर् कुमारपाल ने कराया था। तो दोस्तों, आज के लेक्चर में इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में इसको हम कंटिन्यू करेंगे। नमस्कार, धन्यवाद।